कोरोना के खात्मे के लिए मेरठ जिले में प्रथम चरण के वैक्सीनेशन की तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। जिले में वैक्सीनेशन के लिए बनाए गए कंट्रोल रूम के वैक्सीन प्रभारी डॉक्टर प्रवीण गौतम ने बताया कि मेरठ जिले में कुल साढ़े सात लाख लोगों को वैक्सीन दी जाएगी। वैक्सीनेशन के तीन चरण निर्धारित हो चुके हैं, जिसके तहत प्रथम चरण में जिले के 18,000 सरकारी और प्राइवेट डॉक्टरों सहित स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़े कर्मचारियों को वैक्सीन दी जाएगी। इसके बाद दूसरे चरण में पुलिस, मिलिट्री, पैरामिलिट्री, नगर निगम और डायरेक्ट पब्लिक डीलिंग से जुड़े व्यक्तियों को वैक्सीन दी जाएगी। तीसरे चरण में 50 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को वैक्सीन दी जाएगी। प्रथम चरण में मात्र तीन दिन के भीतर सभी 18,000 व्यक्तियों को वैक्सीन देने का काम पूरा कर लिया जाएगा, जिसके लिए 60 सेंटर बनाए गए हैं। हर सेंटर पर लगातार दो सप्ताह तक सोमवार के दिन वैक्सीनेशन का काम किया जाएगा। रोज 6000 व्यक्तियों को वैक्सीन दी जाएगी। हर सेंटर पर 100 व्यक्तियों को वैक्सीन दी जाएगी। ग्रामीण क्षेत्रों में हर सीएचसी पर वैक्सीन की सुविधा उपलब्ध होगी।
बिल्कुल, सबसे पहले हमारा जो वैक्सीनेशन है ये तीन चरणों में होने जा रहा है। सबसे पहले प्रथम चरण है वो हमारे ये कोरोना वॉरियर्स हैं, सारे डॉक्टर्स हैं। दूसरा हमारा चरण फ्रंट लाइन वर्कर है, जिसके अंदर हमारे पुलिस के लोग, मिलिट्री के लोग, पैरामिलिट्री फोर्सेस, नगर निगम के कर्मचारी या वे सभी लोग जो सीधे पब्लिक डीलिंग में हैं उनको लेंगे। और तीसरा चरण हमारा होगा सब जो हमारे 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोग हैं उनको हम तीसरे चरण के अंदर वैक्सीनेट करेंगे। प्रथम चरण की तैयारियां बिल्कुल पूरी हो चुकी हैं। इसमें अट्ठारह लोग, अट्ठारह हज़ार लोगों को हमने जो हमारे गवर्नमेंट के और प्राइवेट के डॉक्टर्स हैं, मेडिकल के जितने भी उनके असिस्टेंट हैं उनको लिया है और इस प्रकार से पूरी तैयारियां हो चुकी हैं।
वैक्सीन के लिए मेरठ मेडिकल कॉलेज में पाँच, राधा गोविंद इंजीनियरिंग कॉलेज में छः, आनंद हॉस्पिटल में दो, सुभारती में छः और अन्य स्थानों पर भी सेंटर बनाए जा रहे हैं।